नमस्कार, स्वागत है आपका INBCN की पेशकश खास मुलाकात में। हम अपनी जिंदगी तो जीते हैं, लेकिन समाज के प्रति हमारा कुछ उत्तरदायित्व होता है। हम कभी किसी व्यक्ति के विशेष के लिए कुछ करते हैं, समाज के किसी वर्ग के लिए कुछ करते हैं, या हम किसी और चीज को अपने आप में इन्वॉल्व करके समाज के विकास के लिए, देश के विकास के लिए, शहर के विकास के लिए कुछ करते रहते हैं। आज जो हमारे स्टूडियो में मौजूद है, हमारे जो मेहमान हैं, वो है भूषण दडवे जी, जो डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर समाज भूषण पुरस्कार प्राप्त है और आप जैन कलार समाज से भी जुड़े हुए दलित मित्र हैं और भारतीय जनता पार्टी के शहर उपाध्यक्ष भी हैं। मैं सबसे पहले तो सर का स्वागत करता हूं। भूषण जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हमारे स्टूडियो में। विशेष विषय है nagpur की। अगर हम बात करें तो nagpur कई हेरिटेज से एक सामयिक तौर पर जुड़ा हुआ है। हम अगर बात करें तो टेकड़ी मंदिर है, दीक्षा भूमि है, बड़ा ताजबाग है, ऐसी और कई चीजें हैं जिनके पुनरुत्थान के लिए, जिनके अस्तित्व के लिए जो है भूषण दडवे जी एक लड़ाई लड़ रहे हैं। वो लड़ाई क्या है और किस तरह से लड़ रहे हैं, उदाहरण के तौर पर अगर मैं बता दूं तो उन्होंने शुरुआत की थी दीक्षा भूमि को अपर्यटन का दर्जा दिलाने के लिए लड़ाई लड़ी। बहुत जद्दोजहद के बाद में कामयाबी मिली और दीक्षा भूमि को अवर्ग हासिल हुआ। उसके बाद उन्होंने लड़ाई जारी रखी कुछ और स्थलों के लिए, जिसमें टेकड़ी मंदिर शामिल है, बड़ा ताजबाग शामिल है। ये लड़ाई अब तक जारी है, लेकिन अभी भी कामयाबी हासिल नहीं हुई है। तो आइए जानते हैं भूषण जी से कि ये लड़ाई वो लड़ तो रहे हैं, लेकिन कहां-कहां उनको अड़चने आ रही हैं और कहां-कहां दिक्कतों का उनको सामना पड़, करना पड़ रहा है। भूषण जी, कृपया हमारे दर्शकों को बताइए कि आपकी लड़ाई क्या है और आप क्या चाहते हैं।
मेरा नाम भूषण दडवे है। मैं अखिल भारतीय सर्व कला समाज का अध्यक्ष हूँ। जैन जैन कला समाज से भी मैं बिलोंग करता हूँ और डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर समाज भूषण पुरस्कार प्राप्त है मुझे और मैं सर चिटनीस हूँ, महाराष्ट्र राज्य डॉक्टर बाबा समाज भूषण पुरस्कार और उपाध्यक्ष भाजपा nagpur शहर का हूँ और एक जागरूक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ।
जी। जी।
आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूँ कि मुझे जब डॉक्टर बाबा साहब समाज भूषण पुरस्कार प्राप्त हुआ 2012-13 में, तो मुझे ऐसा लगा डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जब समाज के लिए, गौर गरीब के लिए, सबके लिए करते तो अपन ही कुछ करना चाहिए।
जी।
और इसलिए मेरे ध्यान में ऐसी बात आई कि दीक्षा भूमि, बड़ा ताजबाग और गणेश मंदिर टेकड़ी, इनको पर्यटन क्षेत्र का दर्जा मिलना चाहिए, ऐसी मेरे दिमाग में बात आई।
जी।
और मैंने उसके लिए माहिती के अधिकार में एक माहिती निकाला था, उसमें मुझे माहिती मिली कि 17/12/2005 को दीक्षा भूमि, बड़ा ताजबाग, <clears throat> गणेश मंदिर टेकड़ी को क तीर्थ क्षेत्र का दर्जा है।
जी।
और उसके बाद इसको उसने भी अ ब दर्जा की मांग की नहीं। मैंने 30/1/2013 को दीक्षा भूमि, बड़ा ताजबाग और गणेश मंदिर टेकड़ी के लिए अपर्यटन क्षेत्र का दर्जा देने के लिए मांग की। इसके लिए मैंने पृथ्वीराज चौहान जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे उनको निवेदन दिया।
मुख्यमंत्री थे।
उसकी कॉपी मैंने जो आज के तत्कालीन मुख्यमंत्री, आज के उप मुख्यमंत्री उस समय विरोधी पक्ष नेता थे और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जो आज है उनको भी दिया था।
जी।
तो 10 बारह 2013 को 10 बारह 2013 को विधानसभा में यही अपने जो आज जो उप मुख्यमंत्री इन्होंने विरोधी पक्ष ने इन्होंने विधानसभा में सवाल उठाया था कि दीक्षा भूमि और बड़े ताजबाग को अपर्यटन क्षेत्र का दर्जा मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए।
तब तब मुख्यमंत्री जो पृथ्वीराज चौहान थे, इन्होंने कहा था कि nagpur के निगम आयुक्त और कलेक्टर की तरफ से प्रस्ताव ठहराव आ जाता है और उसको अगर आता है तो हम उसको देने के लिए तैयार है।
जी।
तो उसके बाद तो सरकार चलेगी, उसके बाद सरकार आई, उसकी परिवर्तन, सत्ता परिवर्तन हुआ, उसके आई सरकार इनकी और देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने।
जी। परिवर्तन, सत्ता सत्तांतर, सत्ता परिवर्तन हुआ। जी।
मैं वो देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बने तो उनको ही मिला मैं, और उनको मिलने के बाद भी वो उन्होंने भी उसमें किया, उन्होंने भी चार दो दो हजार पंद्रह को दीक्षा भूमि बड़ा ताजबाग गणेश मंदिर टेकड़ी के लिए प्रधान सचिव नगर विकास विभाग के उनको आदेश दिया। मेरे पास एक लेटर भी है उनका, आपको लेटर दिखा सकता हूं मैं।
जी। जी, हम बिल्कुल दिखाएंगे वो लेटर भी।
हाँ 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 है, लेटर है।
जी।
उन्होंने आदेश दिया कि इसके लिए आप प्रोसीजर करो और इसको ये करो करके। आज उसको भी आठ साल बीत आठ साल छह महीने बीत चुके हैं, वो लेटर वैसा का वैसा पड़ा है।
बीत चुके हैं।
दूसरी बात, हम बा, हम बार बार मिले उनको भी, मिलने के बाद उनको मिले तुम्हारे केंद्रीय मंत्री जो नितिन गडकरी उनको मिले, अर्थ मंत्री सुधीर मुनगंटीवार उनको मिले, बावनकुले जो पालक मंत्री थे उनको मिले, और उसके बाद आमदार सुधाकर कोहळे, आमदार जो भी है, जो भी कृष्णा खोपड़े वगैरह सब लोगों को मिला।
जी। उस वक्त के जो डेजिग्नेटेड मंत्री थे। अपनी बात रखने के लिए आपको जो जो प्रयास संभव था आपने, आपने सभी संभव प्रयास किए।
हाँ, उन्होंने किया, उन्होंने किया, और वो सब लोगों ने मुझे मेरे समर्थन के मांग के लिए लेटर भी दी इन्होंने, और लेटर वहां पे जमा है।
जी।
और होने के बाद भी सब चीज हो गई। उसके बाद जो आ, प्र, मैं प्रधान सचिव को मिला यहाँ के पर्यटन जब असेंबली आती थी हर बार, उन्होंने की क्या हो गया, होने के बाद भी वो कुछ ना कुछ त्रुटि निकालते थे।
जी।
त्रुटि निकालने के बाद हमने उसकी जो त्रुटि थी वो त्रुटियां दूर करने के लिए उनका लेटर आया उनका। त्रुटि निकालने के बाद त्रुटियां निकालने के लिए उन्होंने लेटर भेजे। और आपको जानकारी के बता रहा हूं मैं, आपको जानकारी कि जो मांग एक बार मैं किया था 8 मार्च 2016 को, 8 मार्च 2016 दीक्षा भूमि को और पर्यटन क्षेत्र दर्जा मिल गया। मांग उसी समय किया था मैंने, उस दर्जा मिल गया, उसका जीआर भी निकला, कैबिनेट मीटिंग में पास हुई।
जी।
उसी प्रकार अगर ये सोचते दीक्षा भूमि का जैसा उन्होंने प्रस्ताव ठहराव मंजूर किया, वैसा ही अगर बड़े ताजबाग का प्रस्ताव ठहराव रखते और कैबिनेट में रखते तो भी प्रस्ताव ठहराव पास हो जाता, जीआर निकल जाता था।
जी।
पर उन्होंने वो किया नहीं, उन्होंने त्रुटियां निकाले।
जी।
दूसरी बात जानकारी आपको बता रहा हूं, बारह एक दो हजार सोलह को मैंने डॉक्टर हेडगेवार स्मृति मंदिर जो है इसको पर्यटन क्षेत्र का दर्जा देने के लिए मांग किया। और आपको मालूम है एक एक माजी नगर सेवक थे जनार्दन मूल, एक करोड़ अड़तीस लाख रुपए इन्होंने वहां पे गवर्नमेंट का पैसा लगा दिया।
जी।
उन्होंने आक्षेप लिया था हाईकोर्ट में कि एक करोड़ अड़सठ लाख रुपए जो दिया इनका कोई दर्जा नहीं, कुछ नहीं, इन्होंने दिया कैसा, उसकी केस चली।
हम्म।
पर मैं पार्टी का एक वफादार और एक सक्रिय कार्यकर्ता रहने की वजह से मैंने वो मामला उठाया। मामला उठाने के बाद अठारह दो हजार अठारह को पर्यटन क्षेत्र का दर्जा मिला, उसके वजह से वो केस भी उनकी खत्म हो गई।
जी।
उसके बाद लड़ाई जारी थी हमारी। फिर हमारे को हम कलेक्टर जो यहाँ पे जो सचिन कुर्वे साहब थे उनको एक लेटर आया था कि बस शासन निर्णय सर्व त्रुट्या दूर करून तुम्ही प्रस्ताव ठराव पाठा।
हम्म।
उन्होंने बेचारे nagpur के रहने की वजह से उन्होंने सत्रह तीन दो हजार अठारह को शासन निर्णय प्रमाणे सर्व त्रुट्या दूर केल्या। शासन निर्णय निर्णय क्या बोलता है, कोई भी जो मंदिर है, जो भी दरगाह है, वहां वहां पे वहां पे वहां पे कम से कम हर साल में दस लाख लोग दर्शन को आने को ना।
हम्म। जी जी मतलब उसका क्राइटेरिया होगा कि क्या जी।
मैंने उनको बताया दस लाख नाही साहब, इथं तो म्हटलं कधी पन्नास लाख दर्शनाला लोक येतात, वर तर दस लाख के ऊपर, दस लाख के ऊपर, हाँ बिल्कुल, और पचास लाख के ऊपर आते हैं।
दस लाख के पचास लाख लोग, जो आपका कहना है कि गणेश मंदिर कहिए या बड़ा ताजबाग लो, वहां पर पचास लाख लोग जो है ऊपर में।
दूसरी कैटेगरी उनकी त्रुटि थी कि हर साल वहां पे दे विदेश से पांच सौ पर्यटक आने को ना।
जी। जी।
मैंने उनको बताया यहाँ पांच सौ ने यहाँ से दो से तीन हजार पर्यटक आते हैं विदेश से।
इसका कोई कागजी प्रमाण आपने प्रस्तुत किया था?
हाँ, हमने कागजी प्रमाण प्रस्तुत किया। और जब वो ये होता है ना अपना क्या बोलते हैं गवर्नमेंट का जो खुफिया विभाग रहता है, क्राइम डिपार्टमेंट, तो हम उनको भी कमिश्नर को लेटर दिए, उन्होंने भी वो रिपोर्ट दिया कि ये जो इनकी बात है सही है, और वो रिपोर्ट आने के वजह से तो प्रस्ताव ठराव मंजूर हुआ।
जी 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 जी। जी।
और कलेक्ट और कल
भूषण जी, आज की आज की डेट में मैं आपको इसलिए रोकना चाहूंगा क्योंकि आपने इतनी लड़ाई लड़ ली, लगभग दो हजार तेरह तेरह से आप ये लड़ाई लड़ रहे हैं।
तेरह से
आज की दोनों चीजों की मैं बात करूंगा, गणेश टेकड़ी मंदिर और बड़ा ताजबाग, तो कहां पर ये जो है स्थिति अड़ी हुई है, मतलब अड़चन कहां आ रही है? क्या इसके पीछे अधिकारियों की इच्छा शक्ति का अभाव दिख रहा है या राजनैतिक इच्छा शक्ति का अभाव आप, आपको दिख रहा है, या दोनों?
मुझे तो दोनों लग रहा है, अधिकारी का तो लग रहा है और जो राजकीय जो है उसमें उनका भी लग रहा है।
जी।
क्योंकि देखो पृथ्वीराज चौहान मुख्यमंत्री थे, उसके बाद तुम्हारे अपने देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री थे, उसके बाद तुम्हारे अपने उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री थे, अभी एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री थे।
जी।
और आपको जानकारी बता रहा, जब उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री थे तब एकनाथ शिंदे पर्यटन मंत्री थे।
जी।
इनको भी मैं मिल चुका, मैं ऐसा नहीं कि नहीं मिल चुका, इनको भी मिल चुका। तो जब इनकी इच्छा शक्ति रहती तो अभी तक के तो हो जाता। और हमारे जो पर, जो पर्यटन मंत्री थे और अभी जो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, वो तो बोलते आता हिंदूच्या राज्य आला, महाराष्ट्र हिंदूच्या राज्य आला। अरे भैया हिंदूच्या राज्याला तर मग गणेश मंदिर टेकडीला दर्जा देण्यासाठी हिंदूच्या राज्य कुठे गेलं तुमचं? हे हेच तर मग दुःख वाटून आलं मला त्यांचं।
नहीं, मैं एक बात तो मैं जरूर कहूंगा कि भूषण जी, आप जो लड़ाई लड़ रहे हैं वो किसी धर्म के लिए नहीं लड़ रहे हैं। आप ये लड़ाई जो लड़ रहे हैं, मैं ये समझता हूं कि आप nagpur के लिए लड़ रहे हैं और nagpur के चाहे वो गणेश मंदिर टेकड़ी हो या बड़ा ताजबाग हो, तो आप ये हेरिटेज की एक लड़ाई लड़ रहे हैं जो कि अपने आप में आपका संघर्ष भी यहाँ पर बयां कर रही है। अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि जैसे बड़ा ताजबाग का एक ट्रस्ट होता है, गणेश मंदिर का एक ट्रस्ट होता है। तो ये ट्रस्ट से आपको क्या समर्थन मिल रहा है? क्या ये आपके कुछ आपके इस लड़ाई में आपके साथ में सहभागी हैं?
हाँ समर्थन मुझे जब वो कुबड़े साहब थे प्रशासक, उन्होंने मुझे बुलाया था, मेरा वहाँ पर उन्होंने मान सम्मान भी किया था जब छब्बीसवीं रहती, और मैंने उनको भी कागजात दिया था।
जी। जी। जी।
वो वो अपने चीफ, अपने जस, ये भी थे, अपने
दंडाधिकारी है।
दंडाधिकारी थे, उन्होंने उन्होंने उस समय बोले मैं मैं इसके बारे में ऊपर तक के कागजात वगैरह भेजता, उन्होंने किया था और लेवल पे किया, लड़ाई लड़ यानी किया।
जी। जी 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 जी। मतलब उन्होंने भी अपने लेवल पर लड़ाई लड़ने में लड़ाई में सहभागी होते जी।
दूसरी बात, गणेश मंदिर टेकड़ी के जो अध्यक्ष सचिव है कुलकर्णी साहब और जो जो है, उन्होंने मुझे सहकार्य किया।
जी।
और यहाँ तक है कि उन्नीस छः दो हज़ार अभी तेईस को अपने डॉक्टर विपिन इटनकर जो कलेक्टर है, इन्होंने पूरी मीटिंग बुलाया और पूरा और, और एक बार पूरा प्रस्ताव ठहराव भेजा उन्होंने, उसकी कॉपी मेरे हाँ रिवाइज करके, यानी गवर्नमेंट को उन्होंने भेजा, संचालक संचालन है पर्यटन विभाग इनको भेजा, प्रधान सचिव पर्यटन विभाग को भेजा उन्होंने, उन्होंने भेजा, उसकी प्रोसेस चालू है।
जी। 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 उसको रिवाइज करके। जी। जी। जी।
मगर यहाँ के जो ट्रस्टी है, जो प्यारे खान करके कोई है अभी मुझे जानकारी है, और कोई ताज अहमद और फारूक बाबला, तो मैंने फारूक बाबला कोषाध्यक्ष मेरे घर के पास रहे तो उनको फ़ोन किया था, मैंने प्यारे खान को भी फ़ोन किया था कि वाह ये जो बड़ा ताजबाग है इसको पर्यटन क्षेत्र का दर्जा देना है, मैं अवर्ग का मिलना चाहिए करके मैं दस साल से लड़ रहा हूँ।
जी। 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 अ अ वर्ग मिलना चाहिए। हम्म।
आपको अगर मेरी मदद लगती है तो मुझे आप बताइए, तो मैं आने को तैयार हूँ। तो उन्होंने मुझे कोई फ़ोन भी नहीं किया अभी तक के आज तक के, ना उन्होंने कोई कागजात मांगे।
जी।
दुख इस बात का भी लगता है कि ये जो ट्रस्टी बने हैं, इसके पहले एक शेख हुसैन करके थे, वो भी मेरे घर के पास रहते थे, उन्होंने भी कभी कागजात मंगाए नहीं, कुछ नहीं मंगाए। तो मैंने सोचा इनको जब नहीं है ताज वाले बाबा का जब इनको ये है, हो सकता है कि अपने हाथ से उनका ये जो मांग है पूरी हो सकती है, इसलिए अपन ने किए, और इसलिए मैंने उसके लिए लड़ते रहा। और मैं आज जो आपके स्टूडियो में आया और आज मैं आज जो आपसे मांग कर रहा हूँ, मांग इसलिए कर रहा हूँ अभी अभी दस अगस्त से लेके तो अठारह अगस्त तक के 101 का उर्स है ताज वाले बाबा का, और 14 अगस्त को छब्बीसवीं है।
जी। उर्स है उर्स है। जी जी जी। जी।
आज 101 साल हो गए, जबकि डॉक्टर बाबा अंबेडकर उन्नीस सौ छप्पन की बात है, उनसे तो ज्यादा हो गए पुराना ये, ये, ये चीज है यहाँ पे।
जी। जी।
और यहाँ पे आपको भी मालूम है कि यहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आते हैं और करीब करीब लाखों लोग आते हैं मेरे हिसाब से।
बिल्कुल।
मैं भी हर हर बार दर्शन को जाता हूँ। तो मेरी अभी महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री है एकनाथ जी शिंदे, उप मुख्यमंत्री और nagpur के पालक मंत्री जो, जो है देवेंद्र फडणवीस, दूसरे उप मुख्यमंत्री अजित पवार और पर्यटन मंत्री है जो अपने अभी डॉक्टर गिरीश महाजन और केंद्रीय मंत्री जो नितिन गडकरी है और nagpur के खासदार है, उन्होंने अभी आपको मालूम होगा, आपको मालूम भी है कि उन्होंने बड़े ताजबाग में आए थे और 500 बेड का बहुत बड़ा हॉस्पिटल बनाने के लिए उन्होंने पहल की है।
जी। मन जी। जी।
पहल हाँ की है, की मैं बोल रहा हूँ उनको कोशिश कर रही है वो व्यक्ति ऐसे कि वो सबके वो वो उनका आदर्श रख के मैं करता हूँ।
उन्होंने अपने तरफ से काफी कुछ वहां पर कोशिशें की है डेवलपमेंट के लिए, जो विजिबल है, जो दिखती भी है। जी।
मैं आपको जानकारी बताऊँ, अब कुछ लोग बोलते हैं कि मैं बीजेपी का उपाध्यक्ष हूँ, भैया तुम तो ये ये कर रहे हो कर रहे हो, जैसा उनका काम है सब सर्वधर्म समभाव, वैसा ही मैं, और मैं उनके वजह से ही बीजेपी में आपको जानकारी बता रहा हूँ 2009 में। मैं तो पहले मैं कांग्रेस में था, उनके वजह से ही आया मैं।
जी।
तो मेरा कहने का मतलब ऐसा है कि आज आज वो इतना बड़ा जगह है, आपको ही मालूम है चौरासी एकड़ जगह है, आज इतनी बड़ी जगह कोई देवस्थान के पास नहीं है मेरे यहाँ से जान जानकारी के हिसाब से।
जी। भूषण जी, मान लीजिए आपके प्रयत्न को यश आता है, जो आप कोशिशें कर रहे हैं वो कोशिशें आपकी सफल हो जाती हैं कल चल के, और हम भी यकीन रखते हैं कि आपकी लड़ाई यशस्वी हो, उसमें आपको कामयाबी मिले। अगर ये हो जाता है, गणेश टेकड़ी को अवर्ग मिल जाता है और बड़े ताजबाग को अवर्ग मिल जाता है, क्या परिवर्तन होगा, क्या फायदा होगा?
परिवर्तन ऐसा होता सर कि महाराष्ट्र राज्य पर्यटन जो विभाग है ना, उनके शेड्यूल में इनका नाम आ जाता है।
जी। जी।
कभी भी अपन कोई अगर बाहर का व्यक्ति आता है, विदेश का व्यक्ति आता है और महाराष्ट्र में घूमने आता है, बम्बई में आता है, nagpur में आता है, तो वो अगर गूगल खोलेगा तो उसको लगेगा दीक्षा भूमि यहाँ का बहुत बड़ा विदर्भ का, विदर्भ का नहीं मध्य प्रदेश का पूरे इसका यानी हाँ नक्शे पे इनका नाम आएगा।
जी। कहीं ना कहीं देश के नक्शे पे जो है nagpur का नाम जो है, nagpur का जो स्थान है वो बढ़ जाएगा।
और रेलवे और, और गणेश मंदिर टेकड़ी का भी है, आपको देखना, आपको मालूम भी होना, सचिन तेंदुलकर जैसा व्यक्ति भारत रत्न गणेश मंदिर टेकड़ी के दर्शन के माथे पे गए थे।
बिल्कुल, जो भी, जो भी डेजिग्नेटेड आते हैं
आपको भी एक मालूम है, यही मुख्यमंत्री जो बने थे देवेंद्र फडणवीस, तो वहां पे दर्शन के लिए माथा टेकने गए थे और उनको इक्यावन लाख रुपए का उन्हें डोनेशन मिला था।
डोनेशन
और हमने इक्यावन करोड़ की मांग की तो हमको सिर्फ वही पांच करोड़ रुपए मिले उनको।
जी।
और अभी कोराडी मंदिर को आपको बता रहा हूँ एक सौ चौसठ करोड़ रुपए मिले साहब, ड्रैगन पैलेस को पच्चीस करोड़ मिले।
जी।
तो अभी भी मुझे जानकारी है कि इसको भी दो सौ बत्तीस करोड़ का जो प्रोजेक्ट है वो होने वाला है।
जी।
गडकरी साहब उसके लिए कोशिश कर रहे हैं, हमारे मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जो भी है कोशिश करेंगे उसके लिए हमारा सपोर्ट है, उनको हम अभिनंदन करते हैं। पर हमारी उनसे मांग है आपके चैनल के माध्यम से कि आने वाले एक सौ एकवीं उर्स के जयंती के अवसर पर अभी दस से अठारह तारीख तक के है और चौदह तारीख को छब्बीसवीं है और इनकी बुधवार को या मंगलवार को कैबिनेट होती, कैबिनेट में इनको एक ही काम करना है, ये दोनों का श्री गणेश मंदिर टेकड़ी और बड़े ताजबाग का प्रस्ताव ठहराव मंजूर करना है और मस्ता ठहराव मंजूर करके जीआर निकालना है।
जी। जी।
जैसा गणेश मंदिर, जैसा बड़े ताजबाग अपना दीक्षा भूमि का प्रस्ताव ठहराव मंजूर करके कैबिनेट में मेरा मेरे पास सिग्नेचर के कागजात है, आपको दिखाऊंगा मैं।
जी।
तो ऐसा एक प्रस्ताव ठहराव पास करके जीआर निकालने होगा। इसे हम आपके चैनल से और मैं लाखों करोड़ों nagpur वासियों से उनसे मांग करता हूं कि आप तो बोलते हैं कि शासन आपल्या दारी, अरे शासन आपल्या दारी हम आपके दार में आ रहे हैं।
nagpur वासियों से।
शासन तो ठीक है, शासन ने तो ये लाखों करोड़ों लोगों का ध्यान रखना चाहिए ना शासन ने, और इनकी मांग पूरी करना चाहिए। और मैं आपके चैनल से ये भी रहा हूं, जितने भी nagpur के आमदार है, विदर्भ के आमदार है, जो ताजवाले बाबा को मानते हैं, गणेश मंदिर को, भगवान को मानते हैं, उनसे ही मांग करता हूं मैं कि वह आप भी इसके लिए आवाज उठाना चाहिए। सिर्फ वोट के लिए होना, सिर्फ वोट, सिर्फ हिंदू हिंदू बोलना और वोट के लिए फिर मुस्लिम मुस्लिम के वोट मिलने को ना, ऐसी कोई बात नहीं रहना चाहिए।
बिल्कुल सही बात कही भूषण जी आपने, और आपकी भावना को भी हम समझते हैं और मैं समझता हूं कि जितने लोग आपको देख रहे हैं वो भी आपकी भावना को समझ रहे होंगे। हम nagpur वासी हैं, nagpur के हेरिटेज के लिए बात रखना, हमारा दर्जा ऊपर होना चाहिए, ये मांग रखना कोई गैर बात नहीं होती। ये हेरिटेज है nagpur के लिए, चाहे हम, अ, बड़े दरगाह की बात करें या गणेश मंदिर टेकड़ी की बात करें, आपकी लड़ाई बिल्कुल जायज़ है और उम्मीद करते हैं कि आपकी ये बात चैनल के माध्यम से, लोगों के माध्यम से उन लोगों तक पहुंचे, राज्यकर्ताओं तक पहुंचे, एडमिनिस्ट्रेटर तक पहुंचे और आपके इस जो प्रयास है, आपकी जो लड़ाई है, इसको जल्द से जल्द कामयाबी मिले, इसी आशा के साथ में हम आपका धन्यवाद करते हैं।
सर एक एक बात बोलने का रहेगी मैं आपको, जो बोलने की, मैं तो लड़ाई लड़ रहा हूँ, मैं मैं आपके चैनल के माध्यम से बोल रहा हूँ।
जी। जी। जी।
आपको मालूम है भंडारा रोड के लिए हाई कोर्ट में जनहित दाखिल किया, आज भंडारा रोड चौबीस साल के बाद चा, काम चालू हो गया।
जी।
वैसा ही मैं आपके चैनल से मान सकता हूँ, गणेश मंदिर टेकड़ी और बड़े ताजबाग को मेरा पूरे कागजात है, पूरी प्रोसीजर हो चुकी है, सब है।
जी।
अगर ये सरकार, अगर शासन, अगर सरकार अगर सुनती नहीं है या ये निर्णय नहीं लेती है एक महीने के अंदर, तो मैं हाई कोर्ट में जनहित दाखिल करूंगा और उसकी नैतिक जवाबदारी सरकार पर रहेगी।
चलिए ठीक है, ये भी आपकी भावनाएं जो है राज्यकर्ताओं तक चली जाए और जाएगी ज़रूर, हम इस बात की आशा रखते हैं। आगे क्या होगा ये तो देखने वाली बात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद भूषण जी, आपका हमारे स्टूडियो में आके हमारे से बात करने।
धन्यवाद आपका भी, आपने मेरा इंटरव्यू लिया और आपने मेरी भावना, जनता की भावना जनता तक रखी, इसलिए मैं आपका BCN चैनल का धन्यवाद करता हूँ।
धन्यवाद।